हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। आज बहुत ही सिंपल और स्वादिष्ट मटर पनीर का सब्ज़ी लेकर आई हूँ। तो चलिए देखते हैं किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ पर मैंने पनीर को काट के रखा है इस तरह से क्यूब में। उसके बाद यहाँ एक कटोरी मटर लिया है, ये फ्रोजन मटर है। तीन टमाटर को मैंने घीस कर रखा है। दो बड़े प्याज है जिसको मैंने घीस कर रखा हुआ है कद्दूकस में, मतलब जितना छोटा टुकड़ा में काटें। और यहाँ पर, यहाँ पे थोड़ा कसूरी मेथी है, एक चम्मच लहसुन अदरक पेस्ट है, थोड़े से मेथी के दाने हैं, एक चम्मच घी है, गरम मसाला आधी चम्मच, ये कश्मीरी लाल मिर्च है, ये कलर के लिए है, इन दोनों को बाद में यूज करेंगे। तो मसाला में यहाँ पर लिया है मैंने मिर्ची आधी चम्मच, थोड़े से जीरा पाउडर, एक चम्मच धनिया, आधी चम्मच हल्दी, नमक स्वाद अनुसार और दो तेज़पत्ता। सभी चीज़ों को मैंने एक जगह रख लिया है। और पानी, पानी हम दो गिलास यूज करेंगे। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई रखा है, कढ़ाई हमारी गर्म होगी, इसमें तेल डालेंगे। तेल गर्म होने के बाद उसमें मेथी का दाना डालेंगे और तेज़पत्ता डाल के इसको थोड़ा पकने दें। उसके बाद प्याज डाल के प्याज को अच्छी तरह से भून लें। प्याज का भूनना इसमें ज़रूरी है, प्याज अच्छे से भूनने से प्याज तो आपका कलर अच्छा आएगा सब्जी का। तो यहाँ पे हमारा प्याज भून चुका है, आप देख सकते हैं प्याज भून गई है। अब इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे, थोड़ा सा मिला लें। यहाँ पर आँच बिल्कुल मिड लो कर दें, अगर आप गैस पर बना रहे हैं तो मसाला डालते समय आँच लो कर दें और मसाले सारे डाल देंगे। फिर इसको मिला लें, बीस तीस सेकेंड इसको अच्छी तरह से मिला लें।
उसके बाद इसमें टमाटर और हरी मिर्च का पेस्ट है वो डालेंगे। तीन टमाटर और दो हरी मिर्च का पेस्ट है। उसी कटोरी में थोड़े से पानी लेके मैंने उसको डाल दिया। फिर अच्छी तरह से मसाला मिला लें। मसाला को ठीक से मिला लें। आँच यहाँ मीडियम कर दें और इसको ढक देंगे। दो तीन मिनट बाद फिर से देखते हैं इसको। तो यहाँ अभी नहीं भुना है हमारा मसाला, इसको थोड़ा और भुनेंगे, चला लें। टमाटर को भी ठीक से भूनना है, सब्ज़ी में कलर अच्छा आता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं सब मसाले से तेल अलग हो रहा है, इसका मतलब मसाला हमारा भून चुका है। उसके बाद उसमें मटर डालें। मटर डाल के एक कप पानी डालें, मिला लें सबको। आँच यहाँ पर मीडियम पर रखें। फिर उसमें और एक कप पानी डाल देंगे और अच्छे से इसको मिला के इसका, इसको उबाल आने दें। उबाल आने के बाद इसमें पनीर डाल दें, मिला लें सब्ज़ी को। अब हम गरम मसाला डालेंगे और जो मैंने कसूरी मेथी रखी थी उसको इस तरह से क्रश करके उसमें डाल दें। दोनों चीज़ों को ठीक से मिला लें और यहाँ पर इसको डेढ़ से दो मिनट के लिए ढक दें। पनीर डालने के बाद ज़्यादा देर नहीं पकाना है। अब सारे मसाले हमारे मिल चुके हैं अच्छी तरह से पनीर में, तो इसको एक बार और इस तरह से चला लें। अब तड़के के लिए यहाँ पर मैंने तवा रखा है। तवा में घी डालें। घी गर्म होने के बाद इसमें मिर्च मिर्च का जो पाउडर है, कश्मीरी मिर्च का, वो डालें। ये कलर के लिए होता है, ये तीखी नहीं होती है। इसको अच्छी तरह से मिला लें घी में। फिर इसका जो पनीर की सब्ज़ी है उसमें इस तरह से तड़का डालें। इससे बहुत अच्छा कलर आता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा सब्ज़ी में कलर कितना अच्छा आया है और खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट बना है। खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है। चलिए सर्व करके दिखाती हूँ मैं। इस तरह से प्लेट में मैं निकाल रही हूँ। सिंपल और इजी रेसिपी। अगर मसाला तैयार है आपको तो ये सब करने में दस मिनट से ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा।
रोटी के साथ खाएँ, पूरी के साथ खाएँ, चावल के साथ खाएँ, ये सभी के साथ जाएगा और बहुत ही स्वादिष्ट लगता है खाने में। एक बार हमारे तरीके से ट्राई करें, हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर।